हेलो दोस्तों दोस्तों Elon musk एक ऐसे प्रतिभाशाली व्यक्ति है जिन्हें शायद ही इस दुनिया में कोई न जानने वाला हो। वे एक अफ्रीकी इन्वेस्टर, इंजीनियर और बिजनेसमैन हैं, जिन्होंने SpaceX और Tesla जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों की स्थापना की हुई है। दोस्तों, Elon musk को असल दुनिया के आयरन मैन कहा जाता है। उनकी नेटवर्थ लगभग 23,250 crore यूएस डॉलर्स है, जो उन्हें दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति बनाता है। Elon musk ने हमेशा से ही मानव जीवन को ज्यादा बेहतर बनाने की कोशिश की है और हमेशा अपनी कोशिशों में सफल भी रहे हैं। दोस्तों, Elon musk एक आउट ऑफ वर्क्स की थिंकिंग रखने वाले पर्सन है और उसी वजह से उन्हें जीनियस एंटरप्रेन्योर भी कहा जाता है। और दोस्तों, आप जानते हैं कि किसी व्यक्ति को इतने बड़े लेवल तक पहुंचने के लिए कितनी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। ठीक उसी तरह Elon musk भी बहुत संघर्ष और बहुत मेहनत करने के बाद वो बहुत सारे युवाओं के लिए एक प्रेरणा बन चुके हैं। चलिए दोस्तों, आज हम लोग Elon musk की इंस्पिरेशनल लाइफ जर्नी को शुरू से ही जानेंगे। और अगर आप लोग भी उन्हीं की तरह एक सफल व्यक्ति बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, लगभग बावन साल पहले 28 जून 1971 में साउथ अफ्रीका के प्रिटोरिया शहर में Elon musk का जन्म हुआ। उनके पिता का नाम इरोल musk था और वो एक इंजीनियर होने के साथ-साथ पायलट भी थे। और उनकी मां का नाम मे musk था और वो एक मॉडल और डाइटिशियन भी थी। Elon musk को अपने बचपन से ही ज़्यादा पढ़ने में बहुत दिलचस्पी थी और वे अलग-अलग किताबों को पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। और जैसे-जैसे समय बीता और समय बीतने के साथ इलोन की एज 10 साल हो गई और उनको कंप्यूटर में धीरे-धीरे बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट जागता गया। जब वो 12 साल की उम्र के हुए तब उन्होंने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखने में दिलचस्पी लेने लगे और उस वक्त उन्होंने ब्लास्टर नाम की एक गेम बना डाली। इस गेम को उन्होंने 500 डॉलर में पीसी और ऑफिस टेक्नोलॉजी नाम की कंपनी को बेच दिया। इससे Elon musk की इंटेलिजेंस बहुत ही साफ-साफ दिखने लगी थी। Elon musk हमेशा टेक्नोलॉजी की किताबें पढ़ा करते थे और उसी वजह से उन्हें टेक्नोलॉजी के प्रति बहुत ज्यादा लगाव हो गया था। Elon musk जब एज में छोटे थे तो उनके स्कूल के टाइम पर दूसरे बच्चे उनको बहुत ज्यादा परेशान किया करते थे। एक बार तो कुछ बच्चों ने उन्हें सीढ़ियों से धक्का दे दिया था और उसके बाद उनको बहुत पीटा गया। उन्हें तब तक मारा गया जब तक वे बेहोश ना हो गए। इस पिटाई के कारण उनको कुछ दिनों तक तो हॉस्पिटल में भी रहना पड़ा था। Elon musk ने 17 साल की एज में अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई क्वीन यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की। दो साल वहां पढ़ने के बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी पेंसिल्वेनिया में ट्रांसफर किया, जहां उन्होंने फिजिक्स में बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री हासिल की।
Elon musk ने उन्नीस सौ पंचानवे में अपनी पीएचडी को पूरा करने के लिए कैलिफोर्निया में शिफ्ट किया। वहां सिर्फ दो दिन रिसर्च किया और उसके बाद उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और एक सफल बिजनेसमैन के रूप में अपने कदम बढ़ाए। फिर उन्होंने अपने भाई के साथ मिलकर जीप टू नाम की एक सॉफ्टवेयर कंपनी बनाई, जिसे आगे चलकर कॉम्पैक ने 307 मिलियन डॉलर की एक बड़ी रकम देकर खरीद लिया। इस कंपनी को बिकने के बाद Elon musk को उनके सात प्रतिशत शेयर्स के लिए कुल लगभग 22 मिलियन डॉलर मिले। इसके बाद 1999 में उन 22 मिलियन डॉलर्स में से 10 मिलियन डॉलर को इन्वेस्टमेंट करके Elon musk ने एक्स डॉट कॉम नाम की कंपनी की स्थापना करी। यह एक फाइनेंशियल सेवाएं प्रदान करने वाली कंपनी थी और एक साल बाद यह कंपनी कॉन्फिनिटी नाम की एक और कंपनी के साथ मिल गई। दोस्तों, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि कॉन्फिनिटी वही कंपनी है जिसकी मनी ट्रांसफर सर्विस होती थी, जिसे आज हम लोग पेपल के नाम से जानते हैं। दोस्तों, पेपल एक अच्छी और फेमस मनी ट्रांसफर सर्विस है, जिसे 2002 में ईबे ने 1.5 बिलियन डॉलर के अमाउंट में खरीद लिया था। इस डील में सबसे अधिक प्रॉफिट कमाने वाले व्यक्ति Elon musk थे, क्योंकि वे पेपाल कंपनी के सबसे बड़े शेयर होल्डर्स थे। उन्होंने इस डील में बहुत ज्यादा कमाई की, जो थी एक सौ पैंसठ मिलियन डॉलर की। अपनी वेल्थ के पैसों में से 100 मिलियन डॉलर का निवेश करके Elon musk ने एक कंपनी बनाई जिसका नाम SpaceX रखा। आजकल के टाइम पर SpaceX एक बहुत बड़ी कंपनी बन गई है जो स्पेस लॉन्चिंग व्हीकल बनाती है। इसके बाद 2003 में उन्होंने दो लोगों के साथ मिलकर एक कंपनी Tesla की स्थापना की, जिसे व्हीकल इंडस्ट्री में न्यू टेक्नोलॉजीज का प्रयोग करने के लिए जाना जाता है। और वर्ष 2008 के बाद इस समय तक Elon musk Tesla के सीईओ के रूप में सक्रिय है। Tesla की विशेषता जो कि सभी जानते हैं, वो अद्वितीय और लाजवाब इलेक्ट्रिक कारों में शामिल है। इसके बाद वर्ष 2016 में Elon musk ने अपनी कजिन की कंपनी सोलर सिटी को फाइनेंशियल कैपिटल देके उस कंपनी की शुरुआत करने में मदद की। और उसके बाद सन 2013 में सोलर सिटी नामक कंपनी ने यूनाइटेड स्टेट्स में सोलर पावर सिस्टम प्रोवाइड करने में सहायक बनकर दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई। इसके बाद सन 2016 में Tesla ने सोलर सिटी को अपने अंडर कर लिया। सन 2016 में उन्होंने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च कंपनी की स्थापना की, जिसका नाम उन्होंने ओपन एआई रखा। इसके माध्यम से वे मानवता के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सुरक्षित और उपयोगी बनाने का गोल रखते हैं। दोस्तों, Elon musk ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मामले में जो भी दावे किए थे, वो दावे उन्होंने अपने चैट जीपीटी नाम की एआई प्रोग्राम से साबित करके दिखाया है।
अगर दोस्तों आपके पास चैट जीपीटी से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो मैं आपके लिए एक लॉन्ग वीडियो फ्यूचर में आपके लिए लेकर आऊंगा। दोस्तों, Elon musk ने 2016 में न्यूरालिंक नाम की एक कंपनी के को फाउंडर बने और यही कंपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को और ह्यूमन ब्रेन को निचोड़ने के काम में लगी हुई है। और इस टाइम पर Elon musk टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत ही ज्यादा आगे बढ़ चुके हैं और टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत बड़े-बड़े एक्सपेरिमेंट्स कर चुके हैं और इस इंडस्ट्री में वो बहुत ही आगे बढ़ने के लिए मेहनत कर रहे हैं। और ऐसी डिफरेंट सोच रखने वाले व्यक्ति ही लाइफ में कुछ अच्छा और डिफरेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही थी Elon musk की बायोग्राफी जिसे हमने आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बताई है।